हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हमें विज्ञान के महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न को देखेंगे। फ्रेंड्स, इसमें आज हम भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान एवं जीव विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्न को देखेंगे, जो आपके बोर्ड के एग्ज़ाम के लिए ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट साबित होगा। फ्रेंड्स, इसमें उन्हीं प्रश्नों को लिया गया है जो आपके बोर्ड के एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट है और ये सभी क्वेश्चन कई बार आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में पूछे जा चुके हैं। तो फ्रेंड्स, इसमें जितने भी प्रश्न हैं इसको आप ध्यानपूर्वक देखिए, ठीक है, और समझिए। देखिए फ्रेंड्स, आपके सामने यह पहला प्रश्न है कि एक लेंस की क्षमता प्लस वन डायोप्टर है तो इसकी फोकस दूरी होगी। फ्रेंड्स, इसका ये ऑप्शन है। फ्रेंड्स, इस सवाल को आप किस प्रकार से लगाएंगे, ये हंड्रेड परसेंटेज आपको गारंटी देते हैं कि इस प्रकार के सवाल जो आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में ज़रूर पूछा जाएगा। तो इस प्रश्न को आप ध्यान से देखिए फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे दिया है क्षमता दिया है, इसका क्या दिया है, क्षमता वन डायोप्टर है, ठीक है। यहाँ पे पूछ रहा है कि इसकी फोकस दूरी क्या होगा। तो फ्रेंड्स, लेंस की क्षमता और फोकस दूरी में जो संबंध होता है, देखिए फोकस दूरी की एफ से दिखाते हैं वन अपान, और जो क्षमता होता है पी से दिखाते हैं, ठीक है। तो यहाँ एफ का मान पूछ रहा है वन अपान पी का मान कितना है, प्लस वन है, तो वन लीजिए, वन का वन में भाग देंगे तो कितना होगा आपका, वन मीटर आएगा। फ्रेंड्स, कितना आएगा, मीटर। लेकिन यहाँ पे आपका जो पूछ रहा है फोकस दूरी, जो ऑप्शन दिया है सेंटीमीटर में दिया है, तो यहाँ पे वन मीटर है, तो वन मीटर कितने सेंटीमीटर के बराबर होता है, सौ सेंटीमीटर के बराबर। तो इसमें से आपका सही जवाब क्या होगा, सौ सेंटीमीटर, इसका सही जवाब होगा बी। तो फ्रेंड्स, इसमें जितने भी न्यूमेरिकल हैं उन सभी को आपको हल करके बताएंगे, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पे आप देखिए दूसरा प्रश्न आपका है कि वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक तीन बटा दो है, तो कांच के सापेक्ष वायु का अपवर्तनांक क्या होगा। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो अपवर्तनांक को हम दिखाते हैं, पर यहाँ पे समझ लीजिए साथ में कि अपवर्तनांक को हम यन से दिखाते हैं। अब यहाँ पे कहा है कि वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक, यानी कि इसको कैसे दिखाएंगे, वायु, देखिए ए मतलब वायु के सापेक्ष कांच को जी से दिखाते हैं। वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक कितना है, तीन बटा के दो है। तो यहाँ कांच के सापेक्ष वायु का पूछ रहा है, यानी से आपका पूछ रहे हैं कि इसका उल्टा, तो इसका क्या हो जाएगा, वन अपान किसके सापेक्ष पूछ रहा है, अब कांच के सापेक्ष वायु का पूछ रहा है, तो यहाँ कांच पहले हो जाएगा और एन ए हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे इसका मान दिया है दो बटा के तीन बटा के दो दिया है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक तीन बटा के दो दिया है, तो one upon G N A इसका मान पूछ रहा है, इसको देखिए इसका मान तो इसको ऊपर ले जाएंगे तो कितना हो जाएगा, दो बटा के तीन ये हो जाएगा जी एन ए हो जाएगा, यानी ग्लास के सापेक्ष वायु का अपवर्तनांक क्या हो जाएगा, दो बटा के तीन होगा, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे इसका सही जवाब देखिए आया है आपका दो बटा के तीन, तो यहाँ पे इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, दो बटा के तीन। देखिए फ्रेंड्स इसको ट्रिक से आप कैसे समझ सकते हैं, ट्रिक से समझिए। देखिए वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक पूछा है, तो यहाँ पे कांच के सापेक्ष वायु का यानी कि इसका उल्टा कर दिया है, तो इसको क्या करें, तीन बटा के दो है तो इसको दो बटा के तीन करके आप डायरेक्ट आंसर बता सकते हैं बिना लगाए सवाल को। देखिए फ्रेंड्स आपके सामने अगला सवाल है कि सामान्य दृष्टि के लिए स्पष्ट दृष्टि की अल्पतम बिंदु कितनी होती है। फ्रेंड्स ये आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंटेज सवाल आएगा, ठीक है, आपके एग्जाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे अल्पतम सामान्य दृष्टि के लिए स्पष्ट दृष्टि की जो अल्पतम मतलब होता है न्यूनतम दूरी जो होता है पच्चीस सेंटीमीटर होता है, तो इसका सही जवाब पच्चीस सेंटीमीटर हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे एक सवाल और पूछ सकता है कि अधिकतम दूरी कितना होता है, तो अधिकतम दूरी फ्रेंड्स आप याद रखिएगा कि अनंत होता है, ठीक है। अधिकतम दूरी पूछेगा तो अनंत, अल्पतम दूरी पूछेगा तो 25 सेंटीमीटर होगा। चलिए फ्रेंड्स अगला सवाल आपको दिखाते हैं। और जितने भी प्रश्न लिए गए हैं फ्रेंड्स आपके एग्जाम के लिए ये सभी प्रश्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, तो इसलिए इस सभी प्रश्नों का आप ध्यान से देखें और वीडियो का आप अंत तक देखें, ठीक है, जिससे आप बोर्ड के एग्जाम में जो 20 नंबर का बहुविकल्पी प्रश्न आना है वो आप 20 में 20 पूरा पाएँ, ठीक है। देखिए आपका चौथे नंबर का प्रश्न है कि दूरदृष्टि के कारण प्रतिबिंब बनता है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपका सवाल है कि दूरदृष्टि के कारण प्रतिबिंब बनता है। फ्रेंड्स दूरदृष्टि में होता क्या है कि व्यक्ति को दूर की वस्तु तो स्पष्ट दिखाई देती है, लेकिन उसमें क्या होता है कि नज़दीक की वस्तु स्पष्ट दिखाई नहीं देती है। तो फ्रेंड्स इसमें कह रहा है कि दूरदृष्टि के कारण प्रतिबिंब बनता है, तो कहाँ पे बनेगा, रेटिना पे बनेगा, रेटिना से आगे बनेगा, रेटिना के पीछे बनेगा या कहीं भी नहीं बनेगा। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा रेटिना से आगे बनता है, रेटिना से आगे बनता है, इसीलिए उसको क्या होता है कि उसे दूर की वस्तु स्पष्ट दिखाई देती है लेकिन नज़दीक की वस्तु स्पष्ट दिखाई नहीं देती है। तो इसका सही जवाब होगा बी, रेटिना से आगे। यानी दूरदृष्टि के कारण प्रतिबिंब कहाँ पे बनता है फ्रेंड्स, रेटिना से आगे। इसे दूर करने के लिए, दूरदृष्टि के कारण जो प्रतिबिंब बनता है दूर, उसको दूर करने के लिए इसमें हम उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं। चलिए फ्रेंड्स अगले प्रश्न को यहाँ पे देखते हैं। आपका अगला प्रश्न है विद्युत से है फ्रेंड्स। देख देखिए यहाँ पे एक दशमलव पाँच वोल्ट विद्युत वाहक बल के सेल का आंतरिक प्रतिरोध तीन ओम है, तो सेल से प्राप्त धारा का अधिकतम मान होगा। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे धारा I equal to होता है वी बटा के आर होता है। यहाँ पे देखिए आपका एक दशमलव पाँच वोल्ट है तो यहाँ पे एक दशमलव पाँच रखेंगे और कितना ओम है, तीन ओम है तो तीन रख लीजिए, भाग दे लीजिए जीरो दशमलव पाँच एम्पियर होगा, ठीक है, एम्पियर।
एम्पियर। कितना आया? जीरो दशमलव पाँच एम्पियर। तो चलिए ऑप्शन में देखते हैं। देखिए यहाँ पे जब देखेंगे तो जीरो दशमलव पाँच यहाँ पे आ रहा है, तो इसका सही जवाब बी का होगा कि जीरो दशमलव पाँच होगा। धारा का अधिकतम मान कितना हो जाएगा? जीरो दशमलव पाँच एम्पियर होगा। चलिए फ्रेंड्स अगले सवाल को देखते हैं। इसमें आपका अगला सवाल है कि ए व बी, ए व बी बिंदुओं के बीच तुल्य प्रतिरोध होगा। यहाँ पे ए और बी के बीच तुल्य प्रतिरोध पूछ रहा है। देखिए फ्रेंड्स इस सवाल को हम यहीं पे लगा के बता देते हैं या यहाँ पे आपको समझाते। देखिए यहाँ ए और बी के बीच में तुल्य प्रतिरोध है। देखिए पहले एक ओम एक ओम को देखेंगे तो किसमें है? समांतर में है। जब समांतर में है फ्रेंड्स तो इसको देखिए one upon R equal to समांतर क्रम में one upon one plus one upon one हो जाएगा, ठीक है। तो one upon R equal to हो जाएगा, देखिए एक एक कितना हो जाएगा? दो बटा के एक होगा, ठीक है। अब देखिए आर का मान क्या आर इक्वल टू कितना होता है? एक बटा के दो पलट जाता है तो कितना होगा? जीरो दशमलव पाँच ओम हुआ। अब ये जीरो दशमलव पाँच जब अब इसका सर्किट अब बनाएंगे तो ऐसे बनेगा। देखिए यहाँ पे ए है, इसको हल किया तो कितना आया? जीरो दशमलव पाँच, तो यहाँ पे जीरो दशमलव पाँच रखेंगे और यहाँ जीरो दशमलव पाँच पहले से है। देखिए ए और बी के बीच की जो तुल्य प्रतिरोध होता है ए बी के दिखाएंगे तो सीरीज में क्या होता है, जोड़ते हैं तो जीरो दशमलव पाँच को जीरो दशमलव पाँच जोड़ लीजिए। जब जोड़ेंगे तो पाँच पाँच कितना एक दशमलव जीरो होगा, यानी कितना ओम आया? एक ओम आया। तो इसमें आप देखेंगे एक ओम कहाँ पे है, आपका इसका सही जवाब होगा बी, यानी कि ए और बी बिंदुओं के बीच जो तुल्य प्रतिरोध है कितना हुआ आपका? एक ओम हुआ। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स ये आपके सामने अगला प्रश्न है कि बिजली बिजली के बल्ब में तंतु होता है। ये आपके एग्जाम में बहुत बार रिपीट हो चुका है फ्रेंड्स। यहाँ पे उन्हीं प्रश्नों को लिया गया है जो आपके एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुके हैं फ्रेंड्स, ठीक है। जो आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसका सही जवाब क्या होगा? बिजली के बल्ब में कौन सा तंतु यूज होता है? टंगस्टन होता है। तो इसका सही जवाब ए हो जाएगा। चलिए अगले सवाल को देखते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पे अगला सवाल है कि 200 वोल्ट अपान एक सौ वाट बल्ब को यदि 100 वोल्ट पर प्रयोग किया जाए तो बल्ब की शक्ति कितनी होगी। यहाँ पे आपका शक्ति पूछ रहा है। देखिए फ्रेंड्स ये बल्ब का दिया है यहाँ पे, तो पहले यहाँ से रेजिस्टेंस का मान ज्ञात कर लेते हैं। देखिए आपको फार्मूला पता होगा रेजिस्टेंस इक्वल टू, जब आपको वोल्टेज पता हो और वाट पता हो तो आपका फार्मूला क्या होता है, P equal to V square upon R, ये फार्मूला होता है। यहाँ से आपको क्या करना है, यहाँ P का मान दिया है कितना, 100 वाट दिया है, तो यहाँ पर रखेंगे 100 वाट, ठीक है। V का मान कितना दिया, 200 वोल्ट है, तो 200 का स्क्वायर कर लेंगे अपन आर। यहाँ आर का ज्ञात करना है तो देखिए कैसे ज्ञात करेंगे, आर इक्वल टू होगा 200 गुणे 200 अपान 100 के यहाँ पर कर लेंगे। देखिए एक जीरो से एक जीरो, एक जीरो से एक जीरो, दो दुना के चार, यानी यहाँ पर लिख रहे दो दुना के चार, यानी 400 ओम प्रतिरोध होगा, ठीक है।
अब इस 400 ओम जो इसका प्रतिरोध है, इसको कह रहा है कि 100 वोल्ट पर यदि प्रयोग किया जाए तो उस समय शक्ति क्या होगा। तो देखिए फार्मूला क्या है, P equal to V square upon R है। यदि वोल्टेज 200 के जगह पे हम 100 वोल्ट लेते हैं, 200 की जगह पे कितना वोल्ट लेंगे, 100, तो यहाँ पे 100 लिख लीजिए और इसका स्क्वायर कर लीजिए। और रेजिस्टेंस आपका कितना होगा, रेजिस्टेंस में परिवर्तन नहीं होता, रेजिस्टेंस आपका वही 400 ओम रहेगा, तो यहाँ पे 400 ओम कर लीजिए। अब देखिए 100 को लिखेंगे तो 100 गुणे 100 अपान यहाँ पे 400 कर लीजिए। देखिए एक जीरो से एक जीरो, एक जीरो से एक जीरो, चार से पच्चीस बार में तो कितना होगा, 25 वाट होगा। शक्ति की मात्रा क्या होता है फ्रेंड्स, वाट होता है। तो फ्रेंड्स शक्ति कितनी आपकी आई, 25 वाट। यहाँ पे ऑप्शन देखिए कौन सा है, तो इसका ऑप्शन सी सही है, यानी 25 वाट होगा। चलिए अगले सवाल को देखते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पे आपका अगला सवाल है कि एक अश्वशक्ति बराबर होती है। देखिए फ्रेंड्स अश्वशक्ति को हम एचपी भी कहते हैं, तो एक एचपी बराबर का क्या होता है, 746 वाट होता है। इसको डायरेक्ट आप याद रखिएगा फ्रेंड्स, ये ऑप्शन बहुत एग्जाम में पूछता है कि एक हार्स पावर बोलिए या एक अश्वशक्ति बोलिए, वन एच पी बराबर 746 वाट होता है, तो इसको आप याद रखिएगा। चलिए ऑप्शन देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स ऑप्शन कितना नज़दीक है, यदि आपको डायरेक्ट याद रहेगा कि एक अश्वशक्ति बराबर कितना होता है तो आप डायरेक्ट आंसर दे देंगे। तो एक अश्वशक्ति बराबर 746 वाट होता है, तो इसका सही जवाब आपका सी वाला होगा। चलिए अगले सवाल को देखते हैं फ्रेंड्स। ये आपके सामने अगला सवाल है कि कौन सा चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक नहीं है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र का जो मात्रक होता है टेस्ला भी होता है, वेबर प्रति मीटर स्क्वायर भी होता है और गॉस भी होता है, ठीक है। तो यहाँ पे पूछ रहा है चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक। देखिए चुंबकीय क्षेत्र को किससे दिखाते हैं, B equal to five upon A होता है, चुंबकीय क्षेत्र को बी से दिखाते हैं, ठीक है। ये फार्मूला भी आप याद रखिएगा, ऑप्शन में कभी-कभी ये फार्मूला डायरेक्ट मिल जाता है। तो चुंबकीय क्षेत्र बराबर होता है B equal to five upon A होता है। यहाँ फाइव का मात्रक वेबर है, ठीक है, और यहाँ एरिया होता है तो ये मीटर स्क्वायर हो गया। इसे हम टेस्ला भी कहते हैं, क्या कहते हैं, टेस्ला भी कहते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे फ्रेंड्स तो चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक जो होता है वेबर प्रति मीटर स्क्वायर, टेस्ला और गॉस भी होता है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स वेबर प्रति मीटर स्क्वायर भी है, टेस्ला भी है, गॉस भी है। लेकिन आपका जो सवाल में पूछा है कि चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक नहीं है, तो फ्रेंड्स कौन सा नहीं है, न्यूटन। तो इसका सही जवाब होगा न्यूटन जो होता है चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक नहीं है। तो न्यूटन किसका मात्रक है फ्रेंड्स, बल का मात्रक है, आप इसको साथ में याद रखिएगा। चलिए अगले सवाल को देखते हैं फ्रेंड्स। ये आपके सामने अगला सवाल है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सवाल है फ्रेंड्स, ये भी आपके एग्जाम के लिए।
देखिए कौन सा आरेख सही है इसमें। देखिए फ्रेंड्स इस तरह आप देखेंगे तो इसमें कंफ्यूजन हो जाएगा आपको। आप सीधे चुंबक के बारे में आप याद रखिएगा, यहाँ पे एक पॉइंट बताते हैं चुंबक के बारे में। देखिए ये आपका चुंबक होता है, इसको आप याद रखिए, ठीक है। देखिए ये एन, ये यस ले लीजिए यानी साउथ पोल, ये एन ले लीजिए नॉर्थ पोल। अब याद रखिएगा फ्रेंड्स कि जो चुंबकीय बल रेखाएं होती हैं यस से निकल कर किसमें प्रवेश करती है, एन में, यानी ऐसे निकलेगी एन में, यानी इस प्रकार से निकलेगी तो आप किस में जाएगी, एन में आएगी। और जब ये अंदर इस तरह आता है फ्रेंड्स, ये इस तरह अंदर आएगा तो इस प्रकार से ऐसे चलते हैं और ये दोनों पैरेलल होता है। इसी प्रकार जब इधर से चलेगी, ठीक है, या नॉर्थ से निकलती है साउथ में, साउथ से निकलती है नॉर्थ में प्रवेश करती है। देखिए यहाँ साउथ से निकला, इधर से निकला और इधर से जब ये अंदर जाएगा तो इसी मार्ग में ऐसे हो जाता है। तो ऐसा आरेख देखिए फ्रेंड्स। और एक चीज़ यहाँ पे एक पॉइंट नोट करिएगा कि चुंबकीय बल रेखाएं एक दूसरे को कभी भी प्रतिच्छेद नहीं करती है, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। चलिए आइए देखते हैं ऑप्शन में कौन सा ऑप्शन इस तरह सही हो सकता है। तो फ्रेंड्स यहाँ से देखिए कि साउथ से निकल रहा है, इस तरह निकल रहा है और अंदर जब जा रहा है एन से एस की ओर, तो ऐसे देखिए इधर से निकल रहा है और एन में प्रवेश कर रहा है और एन से एस की ओर आ रहा है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी। एक पॉइंट जरूर याद रखिएगा फ्रेंड्स कि चुंबकीय जो बल रेखाएं होती एक दूसरे को कभी भी प्रतिच्छेद नहीं करती। और इसको याद रखिएगा साउथ से निकलती है नॉर्थ में प्रवेश करती है और जब अंदर जाता है तो ये एन से एस की ओर जाता है, ठीक है। इस चीज़ को याद रखेंगे कभी भी इस चित्र में आप कंफ्यूजन आपको नहीं होगा। चलिए फ्रेंड्स अगले सवाल को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स बारहवां नंबर का है जो केमिस्ट्री का यहाँ से प्रश्न अब स्टार्ट होता है। अब यहाँ केमिस्ट्री से जो प्रश्न इंपॉर्टेंट है उन सभी क्वेश्चनों को देखेंगे। पहला प्रश्न है कि सल्फर डाइऑक्साइड का जलीय विलयन होता है। देखिए फ्रेंड्स सल्फर डाइऑक्साइड को हम कैसे दिखाते हैं, इसका सूत्र भी याद रखिएगा, इसको हम एस ओ टू से दिखाते हैं सल्फर डाइऑक्साइड को। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे सल्फर क्या है, अधातु है, अधातु, ठीक है। अब यहाँ से एक पॉइंट याद रखिएगा कि अधातुओं के ऑक्साइड को हम क्या कहते हैं, अम्लीय कहते हैं। क्या कहते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे याद रखिए कि अधातुओं के ऑक्साइड को क्या कहते हैं, अम्लीय। तो देखिए अधातु ही इसका ऑक्साइड बनाया गया है, तो अधातुओं के ऑक्साइड को क्या कहेंगे, अम्लीय कहेंगे। तो इसका सही जवाब एक हो, ए होगा। इसके साथ आप याद रखिएगा कि धातुओं के ऑक्साइड को क्या कहते हैं, क्षारीय कहते हैं। धातुओं के ऑक्साइड को क्या कहते हैं फ्रेंड्स, क्षारीय कहते हैं, इसको याद रखिएगा। तो इसका सही जवाब आपका ए है कि सल्फर डाइऑक्साइड का जलीय विलयन क्या होगा आपका, अम्लीय होगा, ठीक है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं फ्रेंड्स। ये आपके सामने अगला सवाल है कि H two S O four का विलयन का पीएच मान है। फ्रेंड्स अब यहाँ पे याद रखिएगा जो H two S O four है ये है क्या, तो ये आपका एक अम्ल है, ठीक है, अम्ल है। अब देखिए फ्रेंड्स जब ये अम्ल है तो अम्ल का पता होगा कि पीएच मान क्या होता है, सात से कम होता है, सात से क्या होता है, कम। तो यहाँ पे अम्ल H two S O four का है, सल्फ्यूरिक अम्ल है, जिस अम्ल है जिसका मान क्या होता है सात से कम, तो इसका सही जवाब होगा सी, ठीक है।
फ्रेंड्स, आपका अगला प्रश्न है कि बेकिंग पाउडर को गर्म करने से कौन सी गैस निकलती है? फ्रेंड्स, आप याद रखिएगा, जब बेकिंग पाउडर को हम गर्म करते हैं तो उसमें से कार्बन डाइऑक्साइड जो गैस होता है बाहर निकलता है, तो इसका सही जवाब होगा सी ओ टू। तो बेकिंग पाउडर गर्म करने पर कौन सी गैस बाहर निकलती है फ्रेंड्स? कार्बन डाइऑक्साइड अर्थात सी ओ टू, याद रखिएगा। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। फ्रेंड्स, ये आपके सामने अगला सवाल है कि कौन सी धातु अम्ल से हाइड्रोजन विस्थापित नहीं करती है? तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका एम जी मैग्नीशियम दिया है, आयरन दिया है, कॉपर दिया है, जिंक दिया है। तो इसमें से पूछ रहा है कौन सी धातु जो अम्ल से हाइड्रोजन विस्थापित नहीं कर पाती है, तो वो होता है कॉपर। तो इसका सही जवाब होगा सी यू, अर्थात जो होता है कॉपर जो होता है अम्ल से हाइड्रोजन को विस्थापित नहीं कर पाता है। ठीक है, चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला सवाल है कि जर्मन सिल्वर में कौन सी धातु नहीं होती है? फ्रेंड, जो जर्मन सिल्वर होता है इसमें पूछ रहा है कौन सी धातु नहीं होती है। तो देखिए इसमें नाम से ही आप पकड़ लीजिएगा कि जर्मन सिल्वर है, इसमें कौन सी धातु नहीं होती है। तो देखिए कॉपर, जिंक, सिल्वर, निकिल, तो इसमें से कौन सी धातु नहीं होती है फ्रेंड्स? तो देखिए इसमें आपका सिल्वर जो होता है नहीं होता है। तो जर्मन सिल्वर में कौन सी धातु नहीं होती है? तो सिल्वर ही इसमें नहीं होता है। ठीक है, ये आपके एग्जाम के लिए वीवीआई प्रश्न है। ठीक है कि जर्मन सिल्वर में कौन सी धातु नहीं होती है, तो इसमें आपका सिल्वर ही धातु नहीं होता है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि निम्न में सजातीय युग्म है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये इस आपके सामने ऑप्शन है, इसको आप देखकर कैसे पहचान कर सकते हैं कि यह सजातीय युग्म है या नहीं है। देखिए फ्रेंड्स, जब इस वाले ऑप्शन को देखेंगे ओ एच इसमें भी है, लेकिन यहाँ पे सी एच ओ शामिल है, तो ये क्या है, सजातीय युग्म नहीं है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ओ एच है तो यहाँ पे ओ एच नहीं है, यानी ओ है, तो इसका मतलब ये भी सजातीय नहीं है। फिर देखिए फ्रेंड्स, सी एच फोर है तो सी टू एच फोर है, ये भी सजातीय नहीं। तो देखिए यहाँ पे आपका सी एच ओ है, यहाँ पे सी एच ओ है, तो ये क्या हो जाएगा, आपका सजातीय हो जाएगा। तो इस तरह आप देख के पहचान कर सकते हैं कि कौन सा सजातीय युग्म है या नहीं है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला सवाल है कि एथिल एल्कोहल का आईयूपीएसी नाम है। तो एथिल एल्कोहल का जो आईयूपीएसी नाम होता है एथेनॉल होता है। फ्रेंड्स देखिए ऑप्शन कैसे आप छाटेंगे। देखिए एथिल है, इसका आईयूपीएसी नाम पूछ रहा है तो एथिल ही होगा, लेकिन एल्कोहल आईयूपीएसी पूछ रहा है तो देखिए ये मेथेन आ गया तो ये तो हो नहीं सकता है। एसिटिक अम्ल हो गए ये तो हो नहीं सकता है। एथेनोइक अम्ल हो गए ये भी नहीं हो सकता है। तो आपका क्या हो सकता है, एथेनॉल हो सकता है। इस तरह आप ऑप्शन को देख के लगा सकते हैं। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला सवाल है कि निम्न में से उभयधर्मी ऑक्साइड है। वीवीआई प्रश्न है फ्रेंड्स, ये वीवीआई प्रश्न है। आप इस सवाल को याद रखिएगा कि उभयधर्मी ऑक्साइड किसे कहते हैं। देखिए फ्रेंड्स, जो उभयधर्मी ऑक्साइड होता है इसको आप डायरेक्ट याद रखिएगा कि उभयधर्मी ऑक्साइड जो होता है ए एल A L two O three को कहते हैं। किसको कहते हैं? A L two O three को हम क्या कहते हैं? उभयधर्मी ऑक्साइड। इसको डायरेक्ट याद रखिएगा। आप डायरेक्ट इस तरह आपको प्रश्न में उभयधर्मी ऑक्साइड में इस तरह ऑप्शन मिल जाएगा। इसका सही जवाब होगा कि उभयधर्मी जो ऑक्साइड होता है A L two O three को हम क्या कहते हैं? उभयधर्मी ऑक्साइड कहते हैं। ठीक है, चलिए यहाँ पे प्रश्न देखते हैं कि मुद्रा धातु है। तो फ्रेंड्स आपका जिंक है, टीन है, लेड है, कॉपर है। तो मुद्रा धातु हम किसे कहेंगे? तो फ्रेंड्स जो मुद्रा धातु होता है, हम कॉपर को क्या कहते हैं? मुद्रा धातु कहते हैं। तो इसका सही जवाब होगा आपका डी। तो मुद्रा धातु किसे कहते हैं फ्रेंड्स? तो हम कॉपर को मुद्रा धातु कहते हैं। चलिए अगले सवालों को देख लिया जाए। ये आपके सामने अगला सवाल है कि यूरेनियम है, ये ऑप्शन है अम्ल है, धातु है, अधातु है, संक्रमण धातु है। तो फ्रेंड्स देखिए यूरेनियम को हम तो पहले यू से दिखाते हैं। किससे दिखाते हैं यूरेनियम को? यू से। ठीक है, यूरेनियम क्या है आपका? तो देखिए ये एक संक्रमण धातु होता है। तो यूरेनियम क्या होता है आपका? एक संक्रमण धातु होता है। इसको याद रखिएगा कि यूरेनियम क्या है? एक संक्रमण धातु है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपके भौतिक विज्ञान और रसायन विज्ञान, ठीक है, रसायन विज्ञान के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो थे यहाँ पे कंप्लीट होते हैं। अब हम देखते हैं जीव विज्ञान के प्रश्न ना, जीव विज्ञान के कुछ इंपॉर्टेंट सवाल को देखते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं। आपका बाईसवां नंबर का सवाल है कि पित्त रस का स्राव होता है, पित्ताशय से होता है, अग्न्याशय से होता है, या यकृत से होता है, या आमाशय से। वीवीआई प्रश्न है, यह आपके एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुका है फ्रेंड्स कि पित्त रस का स्राव कहाँ से होता है। तो पित्त रस का जो स्राव होता है यकृत से होता है। तो इसका सही जवाब होगा यकृत। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला सवाल है कि कौन सा प्रकाश संश्लेषण का समीकरण है। ठीक है, ऑप्शन देखिए इस प्रकार, तो इसमें देखें कंफ्यूजन हो जाएगा, तो डायरेक्ट आप याद रख सकते हैं या ऑप्शन को देख के भी आप अनुमान लगा सकते हैं कि कौन सा होगा। देखिए जब प्रकाश संश्लेषण होगा तो सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में होता है और पर्णहरिम होता है। तो इस तरह जब आप देखेंगे तो यही देखिए सूर्य का प्रकाश और पर्णहरिम इसी वाले ऑप्शन में मिल जाएगा, इसका नंबर सी हो जाएगा, यानी इसका सही जवाब तो सी होगा। लेकिन देखिए ऑप्शन सूर्य का प्रकाश यहाँ भी है लेकिन इसमें पर्णहरिम नहीं है, न यहाँ सूर्य का प्रकाश दिखाया गया है न पर्णहरिम दिखाया गया है, तो यह ऑप्शन भी नहीं हो सकता है। यहाँ सूर्य का प्रकाश भी है तो पर्णहरिम नहीं है, तो इसका जवाब ये भी नहीं हो सकता। देखिए फ्रेंड्स इसको डायरेक्ट याद रखिएगा आप कि प्रकाश संश्लेषण का समीकरण आप डायरेक्ट याद रखिएगा, बोर्ड में बहुत पूछता है फ्रेंड्स। क्या होता है कि six C O two plus twelve H two O और सूर्य का प्रकाश पर्णहरिम होता है, तो इससे जब आपका क्या बनता है कि C six H twelve O six बनता है plus six H two O बनता है, सिक्स सी ओ टू बनता है, तो इसका सही जवाब होगा सी।
चलिए अगले सवाल को देखते हैं फ्रेंड्स। ये आपके सामने अगला सवाल है कि हीमोग्लोबिन महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, यानी हीमोग्लोबिन किसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? श्वसन में निभाता है, उत्सर्जन में निभाता है, या पाचन में, या पोषण में? तो हीमोग्लोबिन जो महत्वपूर्ण जो भूमिका निभाता है फ्रेंड्स, ये श्वसन में निभाता है। आपका अगला सवाल है, मनुष्य में उत्सर्जी अंग है। तो फ्रेंड्स ये आपके सामने ऑप्शन है वृक्क, त्वचा, फेफड़ा या यकृत। तो इसका सही जवाब होगा उत्सर्जी अंग क्या है फ्रेंड्स? वृक्क है। आपका अगला सवाल है फ्रेंड्स, देख लीजिए यहाँ पे, तो पौधों में कायिक प्रवर्धन के लिए कौन सा भाग अधिक अनुकूल है? तो प्रवर्धन के लिए कौन सा भाग अधिक अनुकूल है फ्रेंड्स? तो ये इसका ऑप्शन है जिसमें इसका सही जवाब होगा ए। ठीक है फ्रेंड्स।